Hello friend, आज का हमारा टॉपिक है spark plug. आज हम डिस्कस करेंगे spark plug क्या होता है, इसके डिफरेंट डिफरेंट पार्ट कौन से होते हैं और यह किस Working Principle पे काम करता है। चलिए शुरू करते हैं। spark plug एक वह डिवाइस होती है जिसका काम spark को प्रोड्यूस करने के लिए किया जाता है। इसी spark की सहायता से कंबशन चैम्बर के अंदर जो फ्यूल होता है उसको बर्न किया जाता है। यहाँ पर बात आई है spark की, तो यहाँ पे हम spark और आर्क में थोड़ा सा डिफरेंट समझते हैं। spark जो होता है वह बहुत इंस्टेंट वे में जनरेट होता है और इसे जनरेट करने के लिए हमें लो पावर सप्लाई की ज़रूरत पड़ती है और spark का यूज़ आईसी इंजन में किया जाता है। जैसे कि हम यहाँ spark plug का यूज़ आईसी इंजन में कंबशन चैम्बर में गैस को बर्न करने के लिए करते हैं। बात करते हैं आर्क की। आर्क जो होती है वह कंटिन्यूअसली सप्लाई के कारण जनरेट होती है और इसके लिए जो सप्लाई यूज़ होती है वह ह्यूज क्वांटिटी में यूज़ होती है। जैसे कि हमारा जो वेल्डिंग है वो भी एक आर्क से की जाती है। चलिए अब हम इसकी टाइमिंग की बात करते हैं कि वह कौन सी टाइमिंग है जब हमें spark को प्रोड्यूस करना चाहिए। तो जब हमारा piston approximately top dead centre पे पहुंचता है, यानी कि ये वह टाइम होता है जब कंप्रेशन स्ट्रोक का एंड होता है, उस समय spark को प्रोड्यूस किया जाता है और यही spark फ्यूल को बर्न करता है जिससे कि इंजन को पावर मिलती है। चलिए अब इसकी लोकेशन की बात करते हैं कि ये हमारा किस लोकेशन पे प्लेस किया जाता है। spark plug को सिलेंडर हेड में इनलेट वाल्व और एग्जॉस्ट वाल्व के बीच में प्लेस किया जाता है। जैसे कि यह इनलेट वाल्व है और यह एग्जॉस्ट वाल्व, यहाँ पर इसके बीच में spark plug माउंट किया जाता है। मगर फैक्ट की बात यहाँ पे यह है कि spark plug हमेशा इनलेट वाल्व के मिनिमम लगाया जाता है। यह इसलिए लगाया जाता है कि spark plug बेटर कूलिंग ले सके। यह बेटर कूलिंग इसको इनलेट वाल्व से मिलती है। चलिए समझिए कैसे। सक्शन स्ट्रोक के दौरान जब हमारा चार्ज इन करता है तब इस चार्ज के अंदर जो कूलिंग होती है वह इनलेट वाल्व को प्रोवाइड कर देता है जब यह सक्शन स्ट्रोक में इन करता है। मगर बात करते हैं एग्जॉस्ट वाल्व की, तो जो यहाँ पे कंबशन के कारण जो गैस प्रोड्यूस होती है वह टेम्परेचर में हाई होती हैं। जब ये हाई टेम्परेचर की गैसेस बाहर जाती हैं तब क्या होता है, यह एनर्जी को इस वॉल्व को दे देती हैं, जिसके कारण एग्जॉस्ट वाल्व जो होता है वह इनलेट वाल्व के कंपैरिजन में ज़्यादा टेम्परेचर का होता है। इसी कारण से spark plug को इनलेट वाल्व के मिनिमम लगाया जाता है।
चलिए अब हम इसके पार्ट्स को एक एक करके समझते हैं। यह मेरा spark plug है, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। यह टर्मिनल है, यह मेरा शेल है, यह मेरा Center Electrode है जो रेड कलर का आपको एकदम सेंटर में शो हो रहा होगा। यह अर्थ इलेक्ट्रोड है जिसको ग्राउंड इलेक्ट्रोड भी कहा जाता है। इसके ऊपर ये थ्रेड्स हैं और इसके ऊपर ये हेक्सागोनल नट है जो फर्दर इस spark plug को टाइट करने में यूज किया जाता है और इसके ऊपर यह इंसुलेशन है। चलिए यहाँ पे एक ओरिजिनल spark plug की हेल्प से इसको और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। यह spark plug तीन पार्ट से बनता है। पहला है Center Electrode, सेकंड है अर्थ इलेक्ट्रोड जिसको ग्राउंड इलेक्ट्रोड भी कहा जाता है, और थर्ड है इंसुलेटर। यह इंसुलेटर एज ए इंसुलेशन काम करती है करंट फ्लो होने से बचाने के लिए Center Electrode से बाहर की तरफ। चलिए एक एक करके सबको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं Center Electrode की। Center Electrode जो होता है यह किस मटेरियल का बनाया जाता है, यह क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार आया है। तो चलिए देखते हैं। Center Electrode हमेशा निकिल एलॉय का बनाया जाता है। इस एलॉय एलिमेंट में निकिल और मैग्नीज होते हैं। निकिल और मैग्नीज ऐड करने से इस Center Electrode में टेम्परेचर बियर करने की जो कैपेसिटी होती है वह कई गुना बढ़ जाती है। साथ के साथ कंबशन से जो इसमें कोरोजन और इरोजन डेवलप होती है वह उसको प्रिवेंट करता है, यानी कि ये हमें कोरोजन से भी बचाता है और यह spark plug को हाई टेम्परेचर से भी बचाता है। अब देखिए, यह Center Electrode चारों तरफ से इंसुलेशन से कवर्ड है। यह इंसुलेशन क्यों यूज़ की जाती है? इस इंसुलेशन का मेन काम यहाँ जो Center Electrode में जो हमारी वोल्टेज होती है उसको फर्दर शेल में ट्रांसफ़र होने से बचाना होता है, क्योंकि अगर यह शेल में ट्रांसफ़र हो गई तो यह हमारे अर्थ इलेक्ट्रोड में चली जाएगी और हमारा स्पार्क जनरेट नहीं होगा। देखिए यहाँ पे ये वाइट कलर की इसमें इंसुलेशन है। यह इंसुलेशन किस मटेरियल की है, चलिए इसके मटेरियल को डिस्कस करते हैं। यह इंसुलेशन तीन मटेरियल से बनाई जाती है। एक है पोर्कलेन, सेकंड है मीका और थर्ड है सिंटर्ड। चलिए पोर्कलेन को समझते हैं। ये पोर्कलेन सेरेमिक मटेरियल से बनाई जाती है और इसका प्रयोग लो ड्यूटी इंजन में किया जाता है जिनकी कैपेसिटी कम होती है, जैसे कि हमारी बाइक, स्कूटी या स्कूटर।
अब बात करते हैं मीका की। मीका भी हमारा एक सेरेमिक मटेरियल है, मगर इसका प्रयोग हमारा हाई ड्यूटी इंजन में किया जाता है, जैसे कार, बस या ट्रक। बात करते हैं सिंटर्ड की। यह एल्युमिनियम बेस्ड एक सेरेमिक मटेरियल है। इसकी सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक इसकी डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है। ये डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ इस मटेरियल का बैड कंडक्टर होती है। इसी बैड कंडक्टिविटी के कारण ये Center Electrode से जो करंट फ्लो होता है उसको सराउंडिंग में जाने से रोकता है। तो ये थे इसकी मटेरियल की बात। चलिए अब बात करते हैं इस spark plug के पार्ट्स के बारे में। देखिए ये spark plug को दो भागों में डिवाइड किया हुआ है। ये अपर पार्ट है और यह लोअर पार्ट है। अपर पार्ट में हमारा इंसुलेशन और टर्मिनल होता है। अब हम इस टर्मिनल की बात करते हैं, ये टर्मिनल क्या होता है। देखिए ये टर्मिनल हमारा जो spark plug से कनेक्टेड होता है टॉप पोर्शन पे, यह मेरा spark plug का टॉप पोर्शन है। यह फर्दर मेरे इग्निशन कॉइल से कनेक्ट होता है जाकर, और इस, इस इग्निशन कॉइल से यह, यह बैटरी से एनर्जी लेता है। यानी बैटरी से जो हमारा लो वोल्टेज सप्लाई होता है वह इस इग्निशन कॉइल के थ्रू हाई वोल्टेज में कन्वर्ट हो जाता है और यह हमारे टर्मिनल से Center Electrode में फ्लो होकर Center Electrode की टिप तक पहुंचता है। अब बात करते हैं हम इस Center Electrode में लोअर पोर्शन की। तो लोअर पोर्शन में आप देखिए, लोअर पोर्शन में सबसे नीचे देखेंगे यह हमारा अर्थ इलेक्ट्रोड है और इसी को हम ग्राउंड इलेक्ट्रोड भी कहते हैं। यह इलेक्ट्रोड थ्रेड से कनेक्ट होता है जो आप ग्रीन कलर में देख रहे होंगे, और इस ओरिजिनल spark plug में भी आप ये Center Electrode के बगल में ग्राउंड इलेक्ट्रोड को देख सकते हैं और इसके ऊपर ये इसकी थ्रेड्स है। बात करते हैं अब थ्रेड्स की कि इसका क्या फंक्शन है। देखिए ये थ्रेड्स हमारा जो सिलेंडर ब्लॉक होता है उसके ऊपर जो सिलेंडर हेड होता है जिसके ऊपर हमारा ये spark plug माउंट करता है, इस सिलेंडर हेड में थ्रेड्स ग्रुप्स होते हैं इस पर spark plug के लिए। इन्हीं ग्रुप्स में जाके spark plug सेट हो जाता है। इसके ऊपर यहाँ पे मेरा वॉशर है, जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, और ओरिजिनल spark plug में ये देखिए ये मेरा वॉशर है। यह वॉशर सिलेंडर हेड के ऊपर जाकर सेट हो जाता है ताकि सिलेंडर हेड के नीचे जो कंबशन चैम्बर है उससे जो गैसेस होती हैं वह इस spark plug से बाहर निकलने की कोशिश करती है, तो यह वॉशर इन गैसेस को बाहर निकलने से रोकता है। अब देखिए इसके ऊपर यहाँ पे एक हेक्सागोनल नट है।
ये देखिए ड्राइंग में, ये मेरा येलो कलर का हेक्सागोनल नट है। इसका यूज़ इस वॉशर को टाइट करने के लिए किया जाता है ताकि इसके थ्रू कोई भी गैस बाहर निकलने की कोशिश करे तो इसी में रुकी रहे। अब बात करते हैं इस spark plug के बीच में इस गैप की। यह देखिए spark plug का Center Electrode और इसका जो अर्थ इलेक्ट्रोड है, जैसा कि यहाँ पे रेड कलर से Center Electrode और ब्लू में जो अर्थ इलेक्ट्रोड देख रहे हैं, इसके बीच में एक गैप है। यह गैप जो होता है यह 0.6 mm होता है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। चलिए अब वोल्टेज की बात करते हैं कि यह कितनी वोल्टेज प्रोड्यूस करता है। देखिए जब ये बैटरी से इसको वोल्टेज मिलती है, यह बैटरी हमारी 6 वोल्ट या 12 वोल्ट की होती है। यह इग्निशन कॉइल में जब जाती है तो यहाँ पे प्राइमरी इग्निशन कॉइल और सेकेंडरी इग्निशन कॉइल होती है। इस इग्निशन कॉइल से हमारी लो वोल्टेज हाई वोल्टेज में कन्वर्ट हो जाती है। तो इसमें जो हमारी वोल्टेज प्रोड्यूस होती है वह 20,000 से लेकर 30,000 वोल्ट तक जाती है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। अब हम बात करते हैं इसके Working Principle की। यह देखिए हमारे बैटरी से जो कि हमारा सप्लाई सोर्स है, इससे हमारी प्राइमरी कॉइल इग्निशन कॉइल में जाती है। यह मेरी प्राइमरी कॉइल है। यह कॉइल अप्रोक्सीमेटली 100 टन्स में होके जाती है। इसी के बीच में हमारी आयरन कोर होती है। अब देखिए जो हमारी सेकेंडरी कॉइल है वो सेकेंडरी कॉइल हमारे अप्रोक्सीमेटली इसके 10 टाइम्स यानी कि अप्रोक्सीमेटली 1000 टन्स में वाउंड होती है और हमारी प्राइमरी कॉइल अप्रोक्सीमेटली 100 टन्स में वाउंड होती है। जब हमारा बैटरी के थ्रू पावर सप्लाई की जाती है तब यहाँ पे इस आयरन कॉइल के कारण यहाँ पे EMF इंड्यूस्ड होता है, यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। यही इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स रिस्पॉन्सिबल होता है इस लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में कन्वर्ट करने के लिए। तो जब यह लो वोल्टेज जो हमारी अप्रोक्सीमेटली 12 वोल्ट होती है, इस EMF से इंड्यूस्ड होने वाले मैग्नेटिक फील्ड के कारण अप्रोक्सीमेटली 20,000 वोल्ट में कन्वर्ट हो जाती है। यही वायरिंग हमारी आगे चल के spark plug के टर्मिनल से कनेक्ट होती है। ये मेरा spark plug का टर्मिनल है, जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। इस टर्मिनल से मेरा Center Electrode कनेक्टेड होता है। यह मेरा Center Electrode है। जब यहाँ से सप्लाई इस Center Electrode में आती है तो यहाँ पे टिप के पास जाके रुकती है। तो यहाँ टिप के पास मेरा एक ग्राउंड इलेक्ट्रोड होता है, इसी को हम अर्थ इलेक्ट्रोड भी कहते हैं। जो हाई वोल्टेज होती है वो क्या करती है, इस टिप के पास आने के कारण इन दोनों गैपों के बीच में जो हमारी यहाँ पे गैसेस हैं, ये मेरी गैसेस जो मेरा फ्यूल का चार्ज है वह गैसेस हैं, इनको यह आयोनाइज्ड कर देती है। देखिए ये आयोनाइज्ड ही मेन Working Principle को रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि आयोनाइज्ड होने के कारण ही ये एज ए कंडक्टर काम करती है। और जब यह spark plug इस अर्थ Electrode पे जंप करता है तब इनके बीच में आयोनाइज्ड गैस होने के कारण spark क्रिएट होता है। चलिए अब बात करते हैं इस spark plug में होने वाले कुछ प्रॉब्लम्स की। यह spark plug दो प्रॉब्लम को बियर करता है। पहला है इसके अंदर जो Center Electrode है इसके ऊपर हमारा बार-बार बर्निंग के कारण कार्बन डिपॉजिट हो जाता है, जिसको हम फॉलिंग कहते हैं। सेकंड, कंटिन्यूसली हाई टेम्परेचर होने के कारण, क्योंकि कंटिन्यूसली यहाँ पर बर्निंग के कारण जो एक्सप्लोजन होता है तो यहाँ पे हाई टेम्परेचर जनरेट होता है। इस हाई टेम्परेचर के कारण यहाँ पे थर्मल स्ट्रेस जनरेट होती है और यह थर्मल स्ट्रेस जो होती है यह इसके अंदर क्रैक्स डेवलप करती है। चलिए अब शॉर्ट फॉर्म में spark plug के दो टाइप को समझ लेते हैं। एक होता है मेरा हॉट spark plug और सेकंड है मेरा कोल्ड spark plug. देखिए हॉट spark plug वह spark plug होता है जिसके अंदर ये जो Center Electrode की लेंथ होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। इसी हाई लेंथ के कारण इसका जो हीट ट्रेवल पाथ होता है वो ज़्यादा हो जाता है और ज़्यादा हीट ट्रेवल पाथ होने के कारण यह बार-बार क्या करेगा, अपने आप को हीट करेगा। इसलिए इसका प्रयोग हम केवल लो ड्यूटी इंजन में करते हैं, जैसे कि बाइक। बात करते हैं कोल्ड spark plug की। कोल्ड spark plug में जो हमारी Center Electrode की लेंथ होती है वह बहुत छोटी होती है। इस छोटी लेंथ होने के कारण इसके अंदर कम हीट जनरेट होती है और इसी के कारण इसका प्रयोग हम हैवी ड्यूटी इंजन में यानी कि बस, कार या ट्रक्स में करते हैं। मेन डिफरेंट यही है, यह जल्दी हीटिंग ले लेता है और कोल्ड वाला थोड़ा कम लगता है। आपको यह टॉपिक कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। Thank You.